हेलो, मेरा नाम pranjal है और आज मैं बात करने वाला हूँ बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जो कि है coil एंड इट्स पिच। तो अभी तक हमने पुराने लेक्चर्स में ये सारी चीज़ डिस्कस कर चुका था। मैंने आप लोगों को इसलिए जस्ट पिछले लेक्चर में coil बताया था क्या होता है, उसकी पिच बताई थी क्या होती है। इसी तरीके से हमने पोल पिच देखा था कि पोल में कित-, कैसे पोल को मेजरमेंट किया जाता है। कम्यूटेटर पिच भी हम लोग पुराने लेक्चर्स में देख चुके हैं। अगर आपने वो लेक्चर मिस किया तो उसको रिवाइज कर सकते हैं जाके मेरे TechInsight चैनल पे, ठीक है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं कि हम लोग coil और उसके पिच के बारे में क्या होता है और कैसे एक coil जो होती है वो on the basis of pitch के उसको डिफरेंशिएट किया जाता है। तो जल्दी से देख लेते हैं कौन-कौन से कोड्स हैं जिन्हें हमें डिकोड करेंगे जो इस लेक्चर, इस सीरीज में, यानी कि हम लोग सीखेंगे क्या-क्या चीज़ सीखने को मिलने वाली है। सबसे पहला पॉइंट है कैसे वोल्टेज एडअप होगा coil में armature winding की, ठीक है, कि अगर आपके पास armature winding है तो उसके अंदर वोल्टेज किस तरीके से, आ, कैसे एक वोल्टेज जो होगा वो एडअप हो पाएगा। सेकंड पॉइंट जो सीखने को मिलेगा कि कैसे coil जो है क्लासीफाई की जाएगी on the basis of its pitch, ठीक है, कि क्या हम लोग coil को डिफरेंशिएट कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं उसकी पिच के बेसिस पे। और हाउ कैसे कि एक इलेक्ट्रिकल एंगल, थर्ड पॉइंट है कि कैसे एक इलेक्ट्रिकल एंगल जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये डिसाइड करने में कि coil जो है वो कैसी है, पिच ऑफ द coil कैसे है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ओके, अगर coil की बात की जाए, पुराने लेक्चर से मैंने आपको बताया था, तो बेसिकली मान लेते हैं हम लोग, हम लोग के पास अगर इस तरीके से दो, आ, अगर हमारे पास दो कंडक्टर्स हैं, सॉरी एक मिनट, अगर हमारे पास, अगर हमारे पास दो कंडक्टर्स हैं जिसको, जिसको मैं ले लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है। अगर मेरे पास एक कंडक्टर ये था, ठीक, ऐसे ही एक कंडक्टर ये है, ठीक है, और इन कंडक्टर्स को अगर मैं अरेंज कर लेता हूँ और एक coil से इसे जोड़ देता हूँ तो मेरे पास इस तरीके का जो सर्किट है उसको हमने क्या नाम दिया था, पिछले लेक्चर में देखा, उसको हमने नाम दिया था coil नाम दिया था, ठीक है। मैंने देखा था इसमें single turn coil, multi turn coil दोनों हम लोग देख चुके हैं, ठीक। तो होता क्या है, अगर coil की बात की जाए, ये coil बन गई, ठीक। अब इसमें वोल्टेज कैसे इंड्यूस होगा, तो इसके लिए जरा समझते हैं वोल्टेज coil में कैसे आता है। अगर मान लेते हैं कि नॉर्थ पोल है, एक ही साउथ पोल है, और ये मेरे पास रोटर है, ठीक है, और यहाँ पे कंडक्टर है, ठीक, एक दो कंडक्टर ले रहा हूं मैं। अब ये कंडक्टर जब मूव करेगा इस तरीके से, तो यहाँ पे मान लेते हैं सबसे ज्यादा मैक्सिमम फ्लक्स इंड्यूस होगा, पॉजिटिव पोलैरिटी ले लेते हैं, ठीक, तो मान लेते हैं प्लस फाइव वोल्ट आ गया। और ये जो है, अ, साउथ के सामने से जब यहाँ कंडक्टर मूव करेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो आप यहाँ पे कौन सा रूल लगाएंगे हम लोग, क्योंकि ईएमएफ इंड्यूस्ड निकालना है यानी इंड्यूस्ड करंट, तो यहाँ पे हम लोग राइट हैंड रूल लगाएंगे। राइट हैंड रूल की बात करूंगा, राइट हैंड रूल, तो जब आप राइट हैंड रूल लगाओगे तो यहाँ पे माइनस का फाइव वोल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दो वोल्टेज आए थे। अगर मैं इन्हें coil से कनेक्ट कर देता हूँ, अगर इन दोनों कंडक्टर्स को मैं एक coil से कनेक्ट कर देता हूँ इस तरीके से, ये coil बना लेते हैं, इस coil से अगर ये दोनों कंडक्टर प्लेस्ड हैं, ठीक है, कनेक्टेड हैं इस तरीके से, ठीक। तो अगर इस बात की बात करूं, ये वाला टर्मिनल होगा प्लस पांच पे, ये वाला टर्मिनल होगा माइनस पांच पे, तो आउटपुट में मुझे coil का वोल्टेज कितना मिला, तो ये जैसे ये इस coil का, coil का वोल्टेज, ठीक है, coil का जो वोल्टेज मिलेगा वो इक्वल टू निकल के आ जाएगा हमारा कितना, टेन वोल्ट।
ठीक है, क्योंकि फाइव माइनस माइनस फाइव यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस कितना निकल के आया, ये पॉजिटिव फाइव पे था, ये माइनस फाइव पे। और जब हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस की बात करते हैं, वोल्टेज का मतलब होता है पोटेंशियल डिफरेंस, मैं पहले भी बता चुका हूँ लेक्चर्स में। तो पोटेंशियल डिफरेंस निकल के आएगा फाइव माइनस माइनस फाइव यानी कि टेन वोल्ट, ठीक है। तो देखो अब तुम्हें दस वोल्ट मिल रहा है इस coil के अक्रॉस, ठीक। तो इस तरीके से वोल्टेज जो होता है वो एक अल्टरनेटर में बिल्डअप होता है। I hope ये चीज समझ में आ गई होगी। तो अगर एक कंडक्टर की बात करूं, एक कंडक्टर ये, जैसे एक कंडक्टर ये है, एक ये, तो इसको मैं इस, इस तरीके के सर्किट से रिप्लेस कर सकता हूँ। एक वोल्टेज सोर्स की तरह देखूंगा, ठीक है, वी वोल्टेज सोर्स वीसी यानी कि पर कंडक्टर का वोल्टेज, ईएमएफ जो उसके अंदर इंड्यूस होगा फ्लक्स कटिंग एक्शन यानी फैराडे लॉ से। इसी तरीके से ये वाला जब कंडक्टर अगर ये अपोजिट पोलैरिटी में रखा है यानी साउथ में और ये नॉर्थ में, ठीक है, तो इसको मैं इस तरीके से बना सकता हूं। ये भी एक वोल्टेज सोर्स है वीएस वीसी कंडक्टर वोल्टेज, ठीक है, सेम पोलैरिटी का है क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूं कि दोनों कंडक्टर यहाँ पे प्लेस्ड हैं। तो ये जो प्रोसेस होता है इस तरीके से मैंने आपको बता दिया कि coil के अंदर कैसे वोल्टेज इंड्यूस होता है। I hope ये चीज समझ में आ गई होगी कि एक सिंगल coil जो होती है कैसे वो उसके अंदर वोल्टेज जनरेट होता है ईएमएफ इंडक्शन से, जैसे कि प्लस पांच यहाँ हुआ, माइनस पांच यहाँ हुआ, और वो कैसे एक coil के अंदर एडअप होके मुझे नेट पोटेंशियल बाहर मिलता है, ठीक है। तो ये एक तरीका होता है जिसकी वजह से वोल्टेज जो होता है coil के अंदर वोल्टेज जनरेट होता है। आगे चलते हैं। ओके, coil pitch. तो coil pitch के लिए क्या होता है एक्चुअल में, अब देखो ये जो तुमने कनेक्ट किया कंडक्टर्स को, ठीक, आपने बड़े ध्यान से देखना, इसको बहुत ध्यान से समझना। अगर मान लेते हैं ये मेरे पास एक नॉर्थ पोल है, ठीक है, और ये मेरे पास एक साउथ पोल है, और ये कंडक्टर है, ठीक है, इस तरीके का कंडक्टर था। तो मैंने क्या करा, इसको यहां से लेके ऐसे coil बनाई और इस पे प्लेस करा। तो यानी कि ये दो coil साइड ही मैंने बताया था आपको, coil की क्या होती है, ये वाली अगर ये coil है जो ये प्लेस्ड है, तो एक coil साइड ये होती है लेफ्ट साइड, एक साइड ये होती है राइट साइड, ठीक है, ये दो साइड है। इन दोनों साइड के बीच में, यानी कि ये जो दोनों तुमने साइड बनाई हुई है, एक साइड ये एक साइड ये, इनके बीच में कितने कंडक्टर पास होंगे या कितने स्लॉट्स, स्लॉट्स जो होंगे वो पास होंगे या कितने कंडक्टर का डिफरेंस होगा, उसे हम लोग कहेंगे कंडक्ट इसका coil pitch, ठीक है, coil pitch. जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने सिंपल सा आपको पोल पिच बताया था, पोल पिच यानी कि नॉर्थ और साउथ के बीच में कितने स्लॉट्स मुझे पास करके आना पड़ेगा, ये था पोल पिच था, पिछले लेक्चर में डिस्कस करा था। उसी तरीके से coil के जो दो साइड्स हैं, एक लेफ्ट साइड, एक लेफ्ट साइड, एक राइट साइड, इन दोनों साइड के बीच में तुम्हें कितने कंडक्टर तुमने पास करे या कितने स्लॉट्स को क्रॉस करके दोनों coil साइड जो है वो कवर कर रही हैं, यानी कि कितने coil, कितने कंडक्टर का डिफरेंस है इन दोनों साइड के बीच में या कितने स्लॉट्स का डिफरेंस है, इसको हम लोग कहेंगे coil pitch, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई होगी, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेता हूँ, मान लेते हैं इसके बीच में ऐसे करके कंडक्टर्स लगे होते, मान लेते हैं इसके बीच में जो थे सात कंडक्टर होते, ठीक, तो हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं इसके जो coil pitch है वो कितनी है, सेवन है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। अगर ये और एट्थ पे अगर ये कनेक्ट होती तो हम कहते इस तरीके से हम इसके बीच में जितने भी स्लॉट्स हैं उनको हम लोग काउंट करके बता देते कि इसकी coil pitch कितनी है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो coil pitch जो होती है आपकी वो बेसिकली वो डिस्टेंस होती है दोनों coil साइड के बीच में आपने कितना डिस्टेंस कवर करा इन टर्म्स ऑफ स्लॉट्स, ठीक है, स्लॉट्स के टर्म्स में या फिर कंडक्टर्स के टर्म्स में आपने कितना डिस्टेंस कवर किया, ठीक। ये I hope ये चीज क्लियर हो गई होगी। आगे चलते हैं।
ओके, अगर मैं बात करता हूं कि पिचेस की, coil pitch, तो coil pitch का फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है और वो कैसे डिफरेंशिएट की जाती है। तो coil pitch जो होती है बेसिकली, coil pitch, उसको हम लोग तीन तरीके से coil pitch बना सकते हैं, ठीक है। एक होती है full pitch, ठीक, full pitch, ठीक है, एक होती है short pitch, ठीक, और थर्ड कैटेगरी होती है लॉन्ग पिच, या फिर कह सकते हैं इसे over pitch, over pitch. Clear हो रहा है? इन सबको मैं एक साथ समझाऊंगा आपको क्या मतलब होता है इसका, full pitch का क्या मतलब है, short pitch का और over pitch. तो देखो सबसे पहले मुझे बताना पड़ेगा कि स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, ठीक है। तो पिच का जो एक स्टैंडर्ड होना चाहिए, हम ये मान के चलते हैं कि अगर ये आपकी coil है, ठीक है, और इस coil में मुझे मैक्सिमम पोटेंशियल चाहिए, यानी कि मैक्सिमम वोल्टेज अगर इस coil के अंदर मुझे चाहिए, तो उसकी कंडीशन क्या होगी कि इसका इस साइड का जो पोटेंशियल है, यानी कि अगर इस साइड का पोटेंशियल प्लस वी वोल्ट है, तो ये जो दूसरी वाली साइड है इसका पोटेंशियल माइनस का वी वोल्ट होना चाहिए। ये एक लौती ऐसी कंडीशन है जिसमें तुम्हें मैक्सिमम आउटपुट मिलेगा। इसके अलावा कोई भी कंडीशन अगर लोगे तो वहां पे तुम्हें वोल्टेज कम मिलेगा, ठीक है। अब जरा इसको देखते हैं ये किस तरीके से ऑपरेट करता है, इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है, और इसके लिए बहुत ध्यान से देखना। ये पूरा डायग्राम मैं आपको बता के दिखा, बना के दिखाता हूँ। मान लेते हैं मेरे पास कुछ इस तरीके का रोटर है, ठीक है, ये रोटर है, ठीक, और यहाँ पे नॉर्थ पोल है, ठीक है, और ये मेरे पास साउथ पोल है, क्लियर। और इसके अंदर कंडक्टर्स बना लेते हैं, तो <laughs> मान लेते हैं एक कंडक्टर ये है, एक ये है, एक यहाँ पे है सेंटर में, ठीक, एक ये एंड then ये, ठीक। इसी तरीके से नीचे भी हैं, ये इसके कंडक्टर्स हैं, ठीक। I hope ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब देखो अगर बात करते हैं, ये इधर की तरफ रोटेट कर रहा है रोटर इसका, ठीक है। तो अगर मैं फैराडे लॉ के हिसाब से बात करूं तो ऑब्वियस सी बात है फैराडे लॉ के हिसाब से फ्लक्स कटिंग एक्शन होगा। फ्लक्स कैसे जा रहा था, फ्लक्स नॉर्थ टू साउथ जा रहा है, ये फ्लक्स की डायरेक्शन है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे, ये फ्लक्स की डायरेक्शन है। अब क्या होगा ऐसे में, मैक्सिमम फ्लक्स कट यहाँ पे होगा, ये फ्लक्स कुछ ऐसे जा रहा होगा, ये रहा फ्लक्स कुछ इस तरीके से जा रहा होगा, तो मैक्सिमम फ्लक्स कटिंग एक्शन यहाँ पे होगा, उसके बाद इन दोनों में होगा, एंड then इस पे होगा, इस पे जीरो होगा। क्यों? क्योंकि इसकी डायरेक्शन ऑफ मोशन और फ्लक्स की जो डायरेक्शन है वो एक दूसरे के पैरेलल हो जाएगी, ठीक है। तो जरा वोल्टेज जल्दी से ड्रॉ कर लेते हैं। अगर मान लेते हैं इसके अंदर यहाँ पे हमें प्लस पांच वोल्ट मिल रहा है, ठीक, नॉर्थ के बिल्कुल जस्ट सामने जाने से थोड़ा दूर जब जाओगे डायरेक्शन सेम रखोगे तो कितना मिलेगा, यहाँ पे मुझे मिलेगा प्लस का तीन, और ये भी कितना मिलेगा प्लस का तीन, क्योंकि डायरेक्शन सेम है। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे, ये क्या होगा, ये क्योंकि मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस पे है तो यहाँ पे जीरो वोल्ट यानी कि पैरेलल है क्योंकि ये मैग्नेटिक एक्सिस के, तो यहाँ पे कितना मिलेगा, जीरो वोल्ट मिलेगा। क्लियर हो गया होगा। और आगे बढ़ो इस पे, अब तुम क्या कर रहे हो, तुम साउथ में चले गए हो, यानी कि अब तुमने पोलैरिटी रिवर्स कर दी है, तो राइट हैंड रूल के हिसाब से बनने वाला जो वोल्टेज है ईएमएफ इंड्यूस वो भी क्या होगा, रिवर्स पोलैरिटी का होगा। तो यहाँ मान लेते हैं माइनस का तीन वोल्ट, ये भी माइनस का तीन वोल्ट। यहाँ से जब तुम सबसे ज्यादा फ्लक्स कटिंग एक्शन यहाँ पे होगा, रिवर्स पोलैरिटी का वोल्टेज बनेगा और वो बनेगा माइनस का पांच वोल्ट, ठीक है। I hope ये चीज क्लियर हो गई होगी किस तरीके से वोल्टेज इंड्यूस होता है। ये जीरो वोल्ट एंड ठीक। तो ये मैंने डायग्राम बना दिया कि किस तरीके से कंडक्टर में ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है। अब बात करते हैं कॉइलिंग की। तो अगर मान लेते हैं मैंने इस वाले कंडक्टर को, ये वाला कंडक्टर ले लिया यहाँ से, ठीक है, और दूसरा कंडक्टर जो लिया वो मैंने यहाँ से ये coil ले गया और इसे इससे टच करा दिया, ठीक है, ये वाला कंडक्टर ले लिया। तो देखो अगर इन दोनों कंडक्टर की बात की जाए, इन दोनों कंडक्टर की, तो यहाँ पे मुझे मिल रहा है प्लस पाँच वोल्ट, यहाँ मिल रहा है माइनस पाँच वोल्ट, सॉरी ये इस तरीके से आएगा, ठीक है। तो अगर ये दो कंडक्टर की बात की जाए तो नेट जो मुझे मिलेगा, नेट कितना मिलेगा, यानी कि वी नेट वो कितना मिलेगा, फाइव माइनस माइनस का फाइव, यानी कि कितना मिलेगा भाई आपको टेन वोल्ट का वोल्टेज डिफरेंस मिलेगा, ठीक है। क्लियर हो रहा है ये, ये coil इस तरीके से जाएगी, ये पीछे से इनको टच करते हुए यहाँ पे आएगी, ठीक है। यहाँ पे ये जो कनेक्शंस हैं वो सेंटर में इसका नहीं जोड़ेंगे, इस तरीके से, ठीक है। तो ये अगर कॉइलिंग में लेता हूँ, कॉइलिंग अगर मैंने इसको लिया, ये वाली, इन दोनों को कनेक्ट करके coil बनाई, तो मुझे कितना मिलेगा, टेन वोल्ट मिलेगा, ठीक। तो ऐसी जो वोल्टेज होती है ये, जिसमें क्या होता है, जिसमें आप एग्जैक्ट जिस पॉइंट से ले रहे हो कंडक्टर, यानी कि जैसे नॉर्थ के मिड से हमने कंडक्टर लिया और दूसरा कंडक्टर भी साउथ के मिड का लिया, ऐसा कंडक्टर जिसके दोनों पोलैरिटी क्या होती है, जिसमें दोनों जो टर्मिनल है उनके बीच की पोलैरिटी सेम होती है, opposite polarity with same magnitude, ये जो टाइप की जो winding होती है इसे हम लोग कहते हैं full pitch, ठीक। ये कहलाएगी full pitch. क्लियर हो रहा है? ये मैं अभी आपको इस तरीके से बता रहा हूँ फिजिकली, उसके बाद हम इसे मैथमेटिकली देखेंगे, फिर इलेक्ट्रिकली एंगल के टर्म्स में भी देखेंगे। तीन तरीके से मैं समझाऊँगा तुम्हें कि किस तरीके से आप ये कर सकते हो, coil pitch निकाल सकते हो, ठीक है। अच्छा देखो, यानी कि मैक्सिमम वोल्टेज मुझे यहाँ पे मिला। अगर मैं क्या करता, इस पांच वोल्ट को एक और कनेक्शन बनाते हैं, एक और कनेक्शन लेते हैं, ठीक है। आ, अगर मान लेते हैं मैं इस पांच वोल्ट को इसको कनेक्ट करता, ठीक है, और दूसरा ले लेते यहाँ से ले लेता, ये वाला, ये वाला जो है कंडक्टर, इसको कनेक्ट कर देता। अगर मैं इन दोनों कनेक्ट करता तो मुझे यहाँ पे प्लस फाइव और यहाँ पे माइनस थ्री, आउटपुट कितना मिलता, वी जो नेट मिलता वो कितना मिलता, फाइव माइनस माइनस थ्री, यानी कि पाँच छः सात आठ वोल्ट। क्लियर हो रहा है? तो देखो ये वोल्टेज कम हो गया, ठीक। और तुमने क्या करा, यहाँ ले जाने से पहले, यानी कि इन दोनों कंडक्टर की जगह तुमने एक पीछे वाला कंडक्टर ले लिया, एक छोटा जस्ट शॉर्ट, तो इसीलिए इसको कहते हैं हम लोग, ये क्या कहलाती है, ये कहलाती है short pitch, ठीक है, short pitch. Short pitch में हम लोग क्या करते हैं, जिधर हम लोग लेना चाहिए उससे एक पहले वाला ले लेते हैं कंडक्टर, ठीक है। क्लियर हो रहा है? यानी कि आप यहाँ से यहाँ जोड़ते तब ठीक था, आपने एक पहले वाला ले लिया, क्लियर हो गया। यहाँ पे ये कहलाएगी short pitch. इसके अंदर आपको देखो वोल्टेज की पोलैरिटी क्या हो गई, डाउन हो गई, क्लियर होगा, ये होगा short pitch हो गई। तीसरी जो चीज आती है वो है over pitch. उसके अंदर क्या, अगर मान लेते हैं over pitch को समझने के लिए देखते हैं, अगर एक मैंने आ, कलर दूसरा ले लेता हूँ, एक मान लेते हैं ये ले लिया मैंने, ठीक, एक मैंने ये वाली सेम कंडक्टर चुन रहा हूँ, दूसरा मैंने क्या करा यहाँ से ले लिया ये वाला, क्लियर हो रहा है, ये वाला कंडक्टर, ठीक। तो देखो ये कितना है, प्लस पाँच वोल्ट पे, ये कितना है, माइनस का तीन वोल्ट पे, तो आउटपुट मुझे कितना मिलेगा, यानी कि वी जो नेट मिलेगा वो equal to five minus minus three, यानी कितना हुआ एट वोल्ट। अगेन देखो एट वोल्ट मिल रहा है, क्लियर हो गया, यानी कि वोल्टेज कम मिल रहा है जितना मैक्सिमम मिल सकता था। तो ये कहलाती है। अब तुमने क्या करा, यहाँ से यहाँ तक, यानी कि जस्ट अपोजिट अगर बात की जाए 180 डिग्री मैकेनिकल चलने के बाद तुम्हें ये चीज मिल रही थी, क्लियर हो रहा है। यहाँ पे नॉर्थ के मिड से लेके साउथ के मिड तक ये वाला कंडक्टर था, पर तुमने एक एक्स्ट्रा कंडक्टर आगे जाके लिया तो तुमने ओवर कर गए, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक फुल करा, अगर इससे पहले वाला ले लोगे, ये वाला कंडक्टर चुन लिया तो शॉर्ट हो गया, ये वाला कंडक्टर चुन लिया तो फुल हो गया, और ये वाला कंडक्टर चुन लिया तो ओवर हो गया, over pitch. क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो देखो इंपॉर्टेंट चीज क्या निकल के आई इस पूरे कंक्लूजन से जो मैंने सीखा कि अगर आप over pitch लेते हो, over pitch, ठीक है, over pitch ले लो या फिर और या फिर क्या ले लो, short pitch ले लो, short pitch, ठीक है। तो दोनों ही केस में क्या होगा, दोनों ही केस में जो वोल्टेज नेट मिलेगा वो क्या होगा, लो मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर मैक्सिमम वोल्टेज बात है, full pitch की बात करते हैं, full pitch, तो इसमें तुम्हें मैक्सिमम वोल्टेज मिलेगा, ठीक है, मैक्सिमम वोल्टेज इंड्यूस होगा अगर आप full pitch लेते हो आउटपुट में। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो ये मैंने तुम्हें फिजिकली करके बता दिया किस तरीके से full pitch और मैक्सिमम short pitch और over pitch का क्या मतलब है। क्लियर हो गया होगा ये चीज, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर आप पोल के सामने वाले या मान लेते हैं इन दोनों को अगर मैं लेता हूं तो ये full pitch हो गया, इससे एक छोटा लेता हूं तो short pitch हो गया, इससे एक ज्यादा लेता हूं तो over pitch हो गया, ठीक है, ये चीज क्लियर हो गई। अच्छा, ये जरूरी नहीं है, ये जरूरी नहीं है कि मैं केवल इसी कंडक्टर की बात करूं, मैं और कंडक्टर भी देख सकता हूं, ये पोल के सामने समझाने के लिए था, ठीक। आगे चलते हैं, मैथमेटिकली देखते हैं। ओके, अगर मैं बात करता हूं मैथमेटिकली, तो मैथमेटिकली का क्या मतलब होता है? तो देखो मैथमेटिकली इसको निकालने के लिए हम लोगों ने लिखा, आपको दो चीजें चाहिए होंगी अगर मैथमेटिकली समझना चाहते हो, मैथमेटिकली, ठीक है, मैथमेटिकली अगर समझना चाहते हो तो उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, दो चीजें चाहिए, एक तुम्हें चाहिए coil pitch, ठीक, और एक तुम्हें चाहिए होगी पोल पिच, बहुत इंपॉर्टेंट पोल पिच। क्लियर हो रहा है? अगर मैथमेटिकली बात की जाए तो पोल पिच क्या होता है, पोल पिच, पोल पिच मैंने पिछले लेक्चर में बताया था, ये होता है तुम्हारा total number of conductors divide by total number of poles. Clear हो गया यहाँ पे? Coil pitch तुम्हें पता ही चल गई है, ठीक। तो अगर तुम्हारी अब केस, पहला केस, अगर आपकी coil pitch जो है, coil pitch वो इक्वल है पोल पिच के, पोल पिच के, ठीक है, इक्वल होगा, एक कंडीशन ये हो सकती है, एक कंडीशन और क्या हो सकती है, पोल पिच ज्यादा हो, ठीक है, एक कंडीशन ये हो सकती है, और एक कंडीशन क्या हो सकती है, coil pitch ज्यादा हो पोल पिच से, ये तीन कंडीशन पॉसिबल है, ठीक। तो अगर पहले केस की बात की जाए, ये अगर तुम्हारी coil pitch और पोल पिच बराबर है तो ये हो जाएगी तुम्हारी full pitch, इसे हम कहेंगे full pitch, ठीक है। वहीं पे अगर पोल पिच ज्यादा हो जाती है तुम्हारी coil pitch से तो इसे मैं कहूंगा शॉर्ट, और अगर मैं कहता हूं पोल पिच तुम्हारी कम है और coil pitch ज्यादा है तो इसे मैं कहूंगा over pitch, over pitch. Clear हो रहा है यहाँ पे, over pitch, ठीक है। तो ये मैथमेटिकली अगर तुम्हें समझना है तो तुम्हें क्या करना होगा, अगर आपको इतना फिजिकली समझने की जरूरत नहीं है, आपके पास टाइम नहीं है या न्यूमेरिकल आता है आपको सॉल्व करने के लिए, न्यूमेरिकल्स अगर आते हैं न्यूमेरिकल्स, तो आप मैथमेटिकली मॉडल का यूज करो। सिंपल सा क्या करो, पोल पिच निकालो, coil pitch निकालो, और उसके बाद क्या करो, कोल, पोल पिच से कंपेयर करके देख लो। तुम जैसे ही उसे कंपेयर करोगे तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम कौन सी पिच पे डील कर रहे हो। क्लियर हो गया यहाँ पे, ये चीज समझ में आ गई होगी, ठीक है। आगे चलते हैं, ओके, अगर एंगुलर पर्सपेक्टिव की बात की जाए, अगर एंगल की टर्म्स में बात करते हैं तो देखो क्या होता है, अगर आप नॉर्थ के, ये मैंने बता चुका हूँ पिछली बार भी कि अगर ये नॉर्थ के सामने हो और एक साउथ के सामने, अगर आप यहाँ पे हो तो यहाँ पे आपका प्लस फाइव और ये आपका है माइनस फाइव में, ठीक है। यानी कि अगर इन दो कॉइलों को मैं जोड़ता हूँ, ठीक है, तो इसकी जो पोलैरिटी जस्ट अपोजिट है इसके, तो यानी कि प्लस फाइव, ये माइनस फाइव ले लो और ये प्लस फाइव ले लो, तो इनके बीच का एंगल कितना हो जाता है, वन एट्टी डिग्री फेज अपार्ट हो जाते हैं दोनों, ठीक है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। लेकिन अगर यहीं पे मैं, मैं क्या करता हूँ, इसको प्लस फाइव से ना जोड़ के माइनस थ्री से जोड़ देता हूँ, देन इन केस क्या होगा, तो माइनस थ्री कहीं यहाँ पे होगा, माइनस थ्री, और ये होगा प्लस फाइव पे। क्लियर हो रहा है। तो अब देखो इसके बीच का एंगल जो होगा वो क्या होगा, वो एंगल short pitch हो जाएगा, यानी कि less than, less than one eighty degree, less than one eighty degree. अब ये दोनों वन एट्टी डिग्री फेज अपार्ट नहीं रह गए। क्लियर हो गया यहाँ पे। वहीं पे अगर मैं क्या करता हूँ, इसको नीचे वाले यानी कि माइनस थ्री नीचे वाले जोड़ देता हूँ, उस केस में भी क्या होगा, उस केस में इसका एंगल ये प्लस फाइव और ये माइनस थ्री, ठीक है। दो तरीके हो सकते हैं माइनस थ्री वोल्टेज के, तो ये दो तरीके मैंने बता दिए। ये हो गया तुम्हारा लेस देन वन एट्टी डिग्री और ये more than, more than, more than one eighty degree हो गया। ये देख सकते हो यहाँ पे ये एंगल कितना एक सौ अस्सी से ज्यादा है, ये एक सौ अस्सी से कम है, ठीक। तो अगर आपका ये वाला केस है तो ये हो जाएगा over pitch, ये वाला केस है तो ये जाएगा short pitch, और ये वाला जो केस है ये हो जाएगा full pitch, ठीक है। तो अगर तुम एंगल से निकालना चाहते हो इलेक्ट्रिकल, ये बात ध्यान रखना, ये कौन सा एंगल है, ये है इलेक्ट्रिकल एंगल्स, ये मैं बता चुका हूँ, इसके ऊपर एक लेक्चर मैंने बनाया हुआ, आप देख सकते हो। मैकेनिकल एंगल नहीं है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये है इलेक्ट्रिकल एंगल। क्लियर हो रहा है। तो अगर तुमने प्लस फाइव से माइनस फाइव ना जोड़ के, मतलब अगर 180 डिग्री फेज अपार्ट नहीं जाओगे तो वहां पे full pitch होगा। अगर फेज अपार्ट जाते हो 180 डिग्री तो full pitch, less than 180 जाते हो तो short pitch, और अगर ग्रेटर देन 180 जाते हो तो over pitch, ठीक है। तो ये तीसरा तरीका मैंने बताया जिससे तुम पहचान सकते हो कि तुम्हारी जो कॉइलिंग है वो शॉर्ट है कि लॉन्ग है कि किस तरीके से। क्लियर हो रहा है। अच्छा एक चीज और याद रखना, एक चीज मैं और बता दूं यहाँ पे, मैं हर बार प्लस फाइव का एग्जाम्पल ले रहा हूँ। जैसे मान लेते हैं नॉर्थ है, ये साउथ है, ठीक है, और ये जो है आपका कंडक्टर, ये वाला कंडक्टर ले लेते हैं, यानी कि ये इनको थ्री को, ये प्लस थ्री था और ये माइनस थ्री, ठीक। तुम कोई भी कंडक्टर ले लो, अगर ये देखो ये जो प्लस थ्री माइनस थ्री, इनको जरा देख लो बना के, तो देखो प्लस थ्री और ये माइनस थ्री, क्लियर हो रहा है। तो देखो ये भी कितने वन एट्टी डिग्री फेज अपार्ट है अगर आप full pitch ले रहे हो, तो ये भी winding क्या होगी, full pitch कहलाएगी। इनको इससे जोड़ोगे, प्लस फाइव को माइनस फाइव से जोड़ोगे, ठीक है, और प्लस थ्री को माइनस थ्री से जोड़ोगे। क्लियर हो रहा है। तो इस तरीके की, यानी कि आप सम-, सबसे सिंपल तरीका है, अगर आपको तुम्हें पता करना है कि तुम्हारी कौन सी पिच है, short pitch, over pitch या फिर लॉन्ग पिच है, तो सिंपल सा क्या करो, दोनों टर्मिनल ले लो coil के और उनकी पोलैरिटी चेक कर लो, ठीक है। <coughs> सॉरी, अगर आपकी पोलैरिटी प्लस थ्री यानी कि अपोजिट पोलैरिटी सेम मैग्नीट्यूड की, सेम मैग्नीट्यूड, सेम मैग्नीट्यूड, ठीक है, with opposite polarity, with opposite polarity, अगर पोलैरिटी अपोजिट है और मैग्नीट्यूड सेम है तो ऐसी को क्या कहेंगे हम लोग, इसको हम लोग कहेंगे full pitch. क्लियर हो रहा है, full pitch.
ठीक है, मैंने बहुत सारे तरीके तुम लोगों को बता दिए हैं, I hope इनमें से कोई भी इस्तेमाल करके तुम, ठीक है, इससे पता कर सकते हो कि तुम्हारी जो कॉइलिंग है वो full pitch है कि short pitch है। ठीक है, ये चीज समझ में आ गई होगी, यहाँ पे कोई डाउट नहीं होना। ओके, तो कंक्लूड कर देते हैं जितना भी मैंने आप लोगों को पढ़ाया है, जो भी हमने सीखा है उसको जरा फटाक से कंक्लूड कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको वोल्टेज coil बताया, वोल्टेज कैसे इंड्यूस होता है ये मैंने सिंपल सा बता दिया कि अगर ये कंडक्टर है जो कि नॉर्थ के सामने है, सिमिलरली यहाँ पे एक साउथ के सामने कंडक्टर है, तो ये प्लस पाँच होगा अगर इधर जा रहा है, ये नीचे जा रहा है तो ये माइनस पाँच होगा। और जब मैं इसे एक coil से कनेक्ट कर दूँगा तो मुझे डिफरेंस मिल जाएगा प्लस पाँच माइनस माइनस पाँच यानी कि दस का। इस तरीके से वोल्टेज किसी भी coil में एडअप होता है। क्लियर हो गया होगा यहाँ पे, दोनों coil साइड जो होंगी उसकी एडअप होके वोल्टेज बनाती हैं। coil pitch की बात कर लें, ये भी मैंने बता दिया तुम्हें कि coil pitch क्या होती है कि अगर मान लेते हैं coil है तुम्हारी, उसके एक ये लेफ्ट साइड है और एक ये राइट साइड है, तो इनके बीच में कितने कंडक्टर्स तुमने पास करे या कितने स्लॉट के बाद इन दोनों को प्लेस करा हुआ है, ये coil pitch पर डिसाइड करती है। इसको हम तीन तरीके से कर सकते हैं। ठीक है, ये जो coil pitch है उसको हम लोग तीन तरीके से बना सकते हैं। एक जिसमें क्या हो, यहाँ यानी कि coil जो coil साइड है उनके बीच का जो डिफरेंस है, ठीक है, इसको हम लोग तीन तरीके से बना सकते हैं, यानी full pitch हो गया, एक हम शॉर्ट कर सकते हैं और एक लॉन्ग कर सकते हैं। इसको हमने फिजिकली देखा, फिजिकली मैंने तुम्हें बताया कि अगर नॉर्थ साउथ तुम्हारे पास पोलैरिटी है तो यहाँ का कंडक्टर अगर इस, इस तरीके से कनेक्टेड है, ठीक है, जिसमें प्लस पाँच और माइनस पाँच वाला, तो हमें मैक्सिमम वोल्टेज मिलेगा और हम कहेंगे हमारा कौन सा है, ये full pitch है। अगर इसके अलावा तुम एक कंडक्टर शॉर्ट चले जाते हो तो एक या दो जितने भी कंडक्टर तुम शॉर्ट रह जाते हो तो वो हो जाएगा तुम्हारा short pitch. अगर यहीं तुम ऊपर चले जाके आगे निकल जाते हो, जितना होना चाहिए उससे एक आगे निकल जाते हो, कंडक्टर ले लेते हो, तो वो भी हमें क्या मिलेगा, over pitch. इंपॉर्टेंट चीज क्या थी कि चाहे शॉर्ट ले लो चाहे over pitch ले लो, दोनों ही केस में वोल्टेज जो था वो तुम्हें कम मिलेगा as compare to the full pitch. ठीक है, मैथमेटिकली बात कर लें, मैथमेटिकली मैंने बता दिया था, मैथमेटिकली पता करने के लिए कि तुम्हारी coil जो है वो शॉर्ट है कि ओवर है, लॉन्ग है या फुल है, तो इसके लिए क्या करो, पोल पिच निकाल लो, पोल पिच पीपी, इसके लिए मैंने number of conductor divide by poles और उसके बाद coil pitch निकाल लो। अगर ये दोनों बराबर हैं, coil pitch यानी कि सीपी इक्वल टू पीपी, अगर पोल पिच और coil pitch बराबर हैं तो ये full pitch हो गई। अगर तुम्हारी पोल पिच ज़्यादा है, ठीक है, तो वो short pitch हो जाएगी, और अगर पोल पिच तुम्हारी कम है, coil pitch ज़्यादा है, तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगी तुम्हारी over pitch. ठीक है, एंगुलर भी मैंने बता दिया, एंगुलर सिंपल सा था कि आप थीटा निकाल लो इलेक्ट्रिकल दोनों टर्मिनल के बीच में, वो क्या होगा, अगर मान लेते हैं सेम पोलैरिटी का इंड्यूस कराओगे, sorry opposite polarity same magnitude, plus पाँच माइनस पाँच, ठीक है, या फिर इसी तरीके से एग्जाम्पल है प्लस तीन और माइनस तीन, तो अब जरा इन दोनों टर्मिनल को अगर पकड़ के देखोगे तो प्लस तीन, ठीक है, और ये माइनस तीन, इनके बीच का कितना एंगल है, 180 डिग्री। तो सेम मैग्नीट्यूड अगर लोगे और अपोजिट पोलैरिटी के तो 180 डिग्री, अगर 180 डिग्री का, अगर 180 डिग्री का फेज इलेक्ट्रिकल फेज डिफरेंस है दोनों coil साइड के बीच में, तो हम उनसे कहेंगे full pitch है। अगर मोर देन 180 डिग्री है, अगर 180 डिग्री से ज़्यादा का है, ठीक है, थीटा, तो यानी कि इलेक्ट्रिकल फेज डिफरेंस दोनों के, अ, coil साइड के बीच में, तो हम लोग क्या कहेंगे उसे, उसे हम लोग कहेंगे over pitch. और अगर लेस देन 180 डिग्री का फेज डिफरेंस है तो हम कहेंगे उसे short pitch. ठीक है, तो ये I hope यहाँ पे आपको जितना भी कवर मैंने करना था वो मैंने बता दिया है। coil pitch क्या होती है, coil क्या होती है, कैसे वोल्टेज इंड्यूस होता है, ये भी मैंने देख लिया।
वोल्टेज इंड्यूस होने के बाद उसके अंदर किस तरीके से पोलैरिटी बनती है ये भी मैंने देख लिया, और कैसे हम लोग तीन तरीके से मैंने आपको समझाया कि पिचिंग कैसे की जा सकती है, short pitch, over pitch और लॉन्ग पिच क्या होता है, फिजिकली कैसे हम देख सकते हैं इसे, मैथमेटिकली कैसे देख सकते हैं, और एंगुलरली यानी कि एंगल बेसिस पे, इलेक्ट्रिकल एंगल के बेसिस पे कैसे निकाल सकते हैं कि हमारी जो winding है वो short pitch है, लॉन्ग पिच है कि over pitch है। ठीक है, आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।